Agra में एक अजीबोगरीब मामला सामने आया। परिवार परामर्श केंद्र में सुनवाई के दौरान महिला ने काउंसलर्स के सामने शर्त रख दी कि वो भी हैरान रह गए। उनका कहना है कि वो अपने प्रेमी के साथ रहेंगी और पति मुझे और बच्चों को खर्च करने के पैसे दे। वहीं पति का कहना है कि जब तक उसकी पत्नी वापस उसके पास नहीं आएगी, वो एक रुपया भी नहीं देगा। हाथरस की रहने वाली इस महिला की शादी 10 साल पहले आगरा के एक शख्स से हुई थी। महिला की दो बेटियाँ हैं और पति काम के सिलसिले में ज्यादातर बाहर रहता है। इसी दौरान महिला एक अस्पताल में काम करने वाले शख्स से दिल लगा बैठी और वो दोनों बेटियों और को लेकर प्रेमी के साथ रहने लगी। पति ने थाना पुलिस से शिकायत की तो पुलिस ने मामला परिवार परामर्श केंद्र में ट्रांसफर कर दिया, जिसके बाद पति और पत्नी दोनों को काउंसलिंग के लिए बुलाया गया।
आज एक अनकॉमन सा केस आया कि शादी को 10 से 12 साल हो गए हैं, उसके बाद भी पत्नी का किसी और अन्य पुरुष से दो साल पहले अफेयर हो गया किसी अस्पताल में मिलने की वजह से, और अब वो ये चाहती है कि मुझे उस व्यक्ति के साथ रहने दिया जाए, और चूँकि उसका जो खर्चा है पूरा वो पति उठाए, चूँकि उसका विवाह कर कर आई है, सात फेरे उसने उसके साथ लिए हैं और बाकी वो इस समय देना चाहती है, 24 घंटे में कुछ समय या एक हफ्ते में या महीने में वो उस दूसरे व्यक्ति के साथ देना चाहती है जिसके साथ उसका अफेयर चल रहा है। उसने स्वीकार किया है। बात बहुत अजीब है, लेकिन हमने उसमें अगली तारीख दे दी है, देख सकते।